बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to Medical World By A। अब हम देखेंगे कि cell injury होती किस वजह से है और hypoxia क्या होता है। Hypoxia जो है, oxygen लेवल जो है टिश्यू में कम हो जाना, रिडक्शन ऑफ oxygen, oxygen का लेवल टिश्यू में कम हो जाना, उसे हम कहते हैं hypoxia. अगर टिश्यूज़ को oxygen पूरी नहीं मिलेगी तो वो ज़ाहिर बात है कि वो अपना फंक्शन नहीं कर सकेंगे। लॉस ऑफ oxygen की वजह से आ, वो डैमेज होना शुरू हो जाएंगे। लॉस ऑफ ब्लड सप्लाई होगा टिश्यू में तो cell injury होगी hypoxia की वजह से, क्योंकि oxygen जो है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो oxygen की कमी जो है मेन कॉज है इसका। अब हम देख लेते हैं immune reaction. Immune reaction में क्या आ जाता है? Immune reaction से भी cell injury होती है दो तरीक़ों से। एक हाइपर सेंसिटिविटी reaction जो कि कोई disease होना, अगर बाहर से कोई एंटीबॉडीज़ है, एंटीजन reaction हुआ है, कोई बैक्टीरियल reaction हुआ है बाहर से, तो उसको हम कहते हैं हाइपर सेंसिटिविटी reaction. और अगर ऑटो immune disease में सेकंड नंबर पे हम देखते हैं auto immune disease. Auto immune disease में क्या आ जाता है, अगर हमारा जो immune system है वो खुद ही एंटीबॉडीज़ को ख़त्म करना शुरू कर दे और ख़ुद ही अंदर disease कॉज करे तो उसे हम कहते हैं auto immune disease. Thank you for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी please like and subscribe my channel.